उत्तर पूर्व, अध्भुत, रुमान्चक और मनोहारी उसकी छटा को समेटती रेडियो टाइरी जिसके पन्ने खुलते हैं हर रविवार शाम साड़े पाच बजे एफम गोल्ड पर पूरूतर डाइरी पूरूतर डाइरी के सभी सुन्ने वालों को नमस्कार मैं हूँ चंद्रिका जोशी रविवार की साथ ही हमेशा कीते हैं एक बार फर हम आप पहुंचे हैं आप से मिलने और अपने साथ आपको भी पूरूतर की और ले जाने के लिए पूरूतर डाइरी आपके संसकरन में हम आपके लिए लेकर आए हैं इस सथाह राश्च्रकति भवन में दोहजार तेज के 106 पद्मा पूरसकारों में से 54 पूरसकार प्रदान किये गए पूरूतर में किन राज्यों से किसी सम्मानित किया गया ये हम जानेंगे मीजुरम में लुंगलेई को मिला स्वच्छ शेहर का पूरसकार त्रिपुरा में 13 मीं विधान सभा का पहला सत्र शुक्रवार को अगर तला में शुरू हुआ असम में G20 देशों का अनसंधान और नवाचार यूजना सम्मिनन शुक्रवार को असम के डिब्रुगर में संपन हुआ साथ ही खुमताई विधायर मरनाल साइक्या के साथ उनके निर्वाचंग शेस्ट में एक अध्यूतिय स्वच्छ गाउं और स्वच्छ चाय बागान प्रतियोगिता आयोजित करने पर साक्षा कार हम सुनेंगे पूर्वोतर की ओर जाने का या घूमने का अगर आप मन बना रहे हैं तो आज ये जानकरे आपके लिए बेहत जरूरी है इस सतह दिल्ली के सर्दटरंग रेल्वे स्टेशन से भारत गौरव रेलगारी नौर्थ इस्ट डिस्कावरी बियांड गुवाहाटी को रवाना किया गया ये रेलगारी पंद्रह दिन में अस्टम में गुवाहाटी, शिवसागर, जोरहाट और काजीरंगा, त्रिपुडा में उनाकोटी, अगर्तला और उदैपूर, नागलेन में दीमापूर और कोहिमा, और मेघाले में शिलंग और चेरापुंजी के आपको यात्रा कराएगी भारत गौरव पर्याटक रेलगारी का शुभारंब, घरेलू पर्याटन को प्रोथसाहन देने की केंद्र सरकार के पहल एक भारत श्रेष्ट भारत और देखो अपना देश के अनुरूप है, पूरी तरह वातानुकुलित इस रेलगारी में दो प्रकार की सुविधाएं AC1 और AC2 हैं, इस रेलगारी को चैत्र नवरात्री और गुडी पढ़वा की पूर्व संध्या पर शुरू किया गया। संस्कृती राज्यमंत्री मिनाक्षि लेखी ने प्रधान मंत्री मोदी को रेलवे में सुधार के लिए उनकी दूर दर्चेता और पहल के लिए धन्यवा तो अब हमारे जो भी श्रोता पूर्वतर जाना चाहें, इस रेलगारी से आराम से जा सकते हैं और वापस आ सकते हैं। आने जाने के इस प्रवंद के बाद अब बात करते हैं। त्रेपुरा के एक अनुभवी सामाजिक कारिकर्टा विक्रम बहादुर जमातिया को प्रातिष्ठित पदमश्रे पुरसकार से समानित किया गया। श्री जमातिया ने सामाजिक कारियों में अपना जीवन समर्पित कर दिया। त्रेपुरा में 90 के दशक और 2000 की शुरुआत में विद्रोही गुटों को और त्रेपुरा टाइगर फूर्स एटी टी एफ और नाशनल लिबरेशन फ्रंट ओफ त्रेपुरा एमेल एफटी के रूप में जाना जाता था। आगाश्वणी के साथ एक बाचीत में श्री जमातिया पुरानी यादों में खो गए और कुछ दिल्चस बातों को साजा किया। त्रिपुरा में जो पेराल गव्में चल रहा है उनको रेशिस किया। उनको शुरा दिया। उहां त्रिपुरा से बागा दिया। इसका करके दो हाजार दू तक कम्प्लिटली एक्स्टिमिस्ट एक्टिविटिस खोतम किया। ओभी जनजाति स्वास का सुशेल सार्विस हुआ। बहुत बोर्या काब हुआ। इसका काम देखने के बाद मेरा कमिनीजीशीफ का टेनियर भी खोतम हो गया। तो मेरा फोतम होने के लिवाइन बाद मेरा उत्तरपुर बबारत में जो सेबिन सिस्ट स्टेट है। प्रिक्षा इतना यह हुआ। श्री जमातिया ने कहा कि लोगों के जीवन में बदलाव लाने वाले व्यक्ति जरूरी नहीं है कि बड़े शहरों और कस्वों से ही आएं। कुछ ऐसे भी हैं जो अपना पूरा जीवन गामों में बिताते हैं, फिर भी समाज में सकारात्मक भूमिका निभाते हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति हैं विक्रम भादुर जमातिया। श्री जमातिया त्रिपुरा के 19-80 समुदायों में से ही आते हैं। त्रिपुरा राजे सरकार में अनुसुचित जाती और अनुसुचित जनजाती के लोगों के लिए आरक्षन के लाभों को कर्णचारियों तक नहीं पहुँचने देने की समस्या पर ध्यान देते हुए, उन्होंने इन समुदाय के व्यक्तियों को एक साथ लिया और तक्का काली सरकार को 1989 में एक कानून बनाने के लिए दबाव बनाया, वश 1997 में उनकी सेवा निवर्ति के बाद उन्हें अकरा बनाया गया, जिसका अर्थ है उनके समुदाय का प्रमुक्ष, अगर किसी को लगता है कि 86 साल की उम्र में स्री जमातिया ने अपने जीवन के सारे सपन पूरे कर लिए होंगे, तो आप कलत हैं। श्री जमातिया का कहना है कि अभी भी एक सौपन पूरा नहीं हुआ है और वो है स्रीपुरा राज्य में सभी 19 जनजातिय समुदायों के लिए प्राथागर्द कानूनों को लागू करना। प्राथा से रिष्टित रूप से ना केवल उनके समुदाय की लोग, बलकि देश के अन्य हिस्सों की युवा पेड़ी को भी प्रे न मिलेगी। पाद्मपुरसकार पाने वालों में अब असं की बात करें तो हेमो प्रवा चुटिया असं के दिब्रुकर्जिले के हतकरग कलाकार हैं, उन्होंने भगवत गीता को एक कपड़े पर बुना, हेन्चंद्र गोष्वामी जो माजुली के कलाकार हैं वो मुखाटा तयार करने के लिए जाने जाते हैं, इससे पहले उन्हें संगीत नाटक अकादमी प्रसकार भी दिया जा चुका है, इसी तहे दिमा हसा जिले के एक सामाजिक कारे करता, रामकुई वांगबे न्यूमे सामाजिक कारे करता हैं, अस्थम के न्यूमे को हिराका के नायक के रूप में भी जाना जाता है, मीजोरम से पादमा पुरसकार पाने वालों में श्रिमती, केसी, रंदेम सिंगी, कला के एक शेत्र में प्रतिष्ठित व्यक्तितो हैं, मीजोरम की कला और संस्कृति के लिए वे बहुत लोकप्रिय और प्रसिद हैं, प्रसिद लोग गाईका हैं, इस वर्ष्य प्रतिष्ठित पदमश्री पुरसकार से संबानित होने से पहले, बहुती छोटी उम्रत से उन्होंने मीजो लोग गीतों को बढ़ावा देने की द कारिक्रमों और विवाह समारों में मीजो गीत काने लगी, धीरे धीरे लोग उनके प्रदर्शन की सराहना करने लगे और इससे उन्हें संगीत को एक पेशिक रूप में आगे बढ़ाने का विश्वास मिला, पिछले चार दर्शिकों से श्रिमते रुन्रिम सांगी, मिजर के लोग गीत और जन्जातिय संगीत के साथ मीजो विरासत के सर्क्रक्षन के लिए भी लगातार काम कर रही हैं नागलिंसे पादमिश्री परसकार विजेता निहनुओ सोरही को कला के लिए सम्मान मिला है श्रिमती सोरही जन्जाति लोईन लूम बुनकर हैं वे बुनाई के स्वदेशी शिल्प संग्रक्षन के लिए बहुत काम कर रही हैं और उन्होंने इस कला में 300 से अजिक महिलाओं को प्रशिक्षिक किया है श्रिमती सोरही को नागालें के मास्टर बुनकर के रूप में जाना जाता है श्रिमती सोरही अपनी कला करतियों अपने हस्ट शिल्प के लिए 2007 और 2022 में दो बार राष्ट्रिय हतकरगा पुरसकार प्राप्त कर चुकी हैं वे कोहिमा जिले में रहती हैं और आंगा में समुदाय से हैं उनका जन्म 1963 में हुआ चार साल की उम्र से ही अपनी मा से उन्होंने बुनाई की कला सीखी और 300 से अधिक स्थानिय नागा महिलाओं को करगे की बुनाई के साथ साथ मनके का काम भी उन्होंने सिखाया है ताकि वे आत्म निर्भर बन सकें और जीवी को पारजन में मदद मिले श्रीमती सोरही को संतकबीर पुरसकार भी प्रदान किया जा चुका है ये पुरसकार भारत सरकार द्वारा हतकरगा विरासक को जीवीत रखने में बहुमूल्य योगदान के लिए उतकृष्ट बुनकरों को दिया जाता है स्रीमती सोरही ने विभिनर रास्ट्रिय और अंतरास्ट्रिय हदकरगा आयोजनों में नागालेंग का प्रातिनी देतों भी किया है मीजुरम में लुंगलेई को मिला है स्वच्छ शेहर का पुरसका मीजुरम के कस्बे और शेहर आम तोर पर बहुत साफ रहती हैं लेकिन कहते हैं ना कि सुधार की गुंजाईश तो हमेशा रहती है स्वच्छ भारत मिशन ने स्वच्छता अभियान को अधिक महत्व दिया है समय बीतने के साथ साथ कई शेहरों और सावजनिक स्थानों यहां तक की सड़कों को भी एक नया रूप मिला है केंद्र सरकार ने लुंगलेई शेहर को स्वच्छ शेहर पुरसकार और भारतिय सच्छता लीग 2022 पुरसकार से सम्मानित किया है स्वच्छ सर्वेक्षन 2022 कारिकरम के एक भाग के रूप में भारतिय सच्छता लीग भारत की पहली अंतर शेहर प्रदियोगिता है जिसका मेत्रेतु युवाव ने कच्रा मुक्त शहरों के निर्मान के लिए किया है लुगलेई जिले में विभन स्वच्छता अभियान चलाए गए हैं लोग अपने शहर को साफ रखने के लिए स्वच्छता अभियान में शामिल हुए स्वच्छता दूद के रूप में भूमिका निभा रही लनन कावली पाव तो लुंगले की स्वच्छता लीग ब्रैंड अमबासडर है आकश्वनी समाचार से बात करते हुए उन्होंने कहा बढिक अियर अवाना थता ले करके सुच्चतास नालै को या वर इंद रगल त्यारी हश्मिक्षा वे भ ПО तसके सबिखे काव में हो नाव ब्रैंड वाज़िसफ खूमिकी लिछीप Z sentiments फिए न प्रिंस और शे में स्व्च्छता ले घुख बाग! There are numbers of people who have started taking efforts to improve their status regarding the cleanliness of their house and surroundings. There are some who have started to join the League of Swachh Bharat Mission in their own pace. Shri Mati Lankawali ने बताया कि जिन महिलाओं, युवाओं और बच्चों की अपनी स्वयों की सवच्चता एकाई हैं, वे नियमी तूप से सवच्चता कारियों में शामिल होते हैं. She said the women folk, youth and children who have their own Swachhita units, join the cleanliness work on a regular basis. With Subhashis Tanda, this is Irene from Aizol. और अब बात सिक्किम की Badminton Association of Sikkim की दो अंपायरों को राष्ट्रिय ग्रेड अंपायर की साथ साथ, भारत की रास्ट्रिय माच नियंत्रत की रूप में मानेता दी गई हैं. हाली में, भुवनेशोर में आयुजित रास्ट्रिय नियंत्रत परिक्षा उत्ते में करने के बाद, नवांग लामा और करमला शेरपा को रास्ट्रिय अंपायर की रूप में मानेता मिली. बैडमिंटन एसोसियेशन आफ इंडिया की पहल पर इसे आयुजित किया गया था नवांग लामा वर्तमान में सिक्किम विशुविद्याले में प्रॉफिसर के पत पर कारे रथ हैं उन्होंने वश्च 22 में स्टेट अमपायर की परिक्षा भी पास की थी इस तरह से विशिक्किम के पहले राष्ट्यय मैच नियंत्रक बन गए हैं करमालार शेरपा अब तक कई राष्ट्यय और अंतर राष्ट्यय मैचों में अमपायर की भूमी का निभाच चुकी हैं बैन्मेंटन एक्स्वेशन अफ सिकिम के दो एमपायरों को राष्ट्य ड्रेड एमपायर के साथ भारत की राष्ट्य मैज नियंत्रक के रूप में मान्यता दी गई है। खाली में बोवनेस्वर में आयजित राष्ट्य नियंत्रन परिक्षा उतिर्ण करने के बाद नवांग लामा और कर्मा ला सिर्पा को राष्ट्य एमपायर के रूप में मान्यता मिली है। कर्मा ला सिर्पा अब तक कई राष्ट्य और अंतराष्ट्य मैचों में एमपायर की भूमिका निवा चुकी है। गानतुक से मैं दिदी रामदुलाल। मर्श किया गया विज्ञान और प्राद्योगी की विभाग में सचिव डॉक्टर एस चंद्रिशेखर ने कहा कि विज्ञान में जीवन को बेहतर और रचनात्मत बनाने की अपार्क शमता है। इस बैठट में G20 और आमंत्रित देशों तथा अंतराश्य संगटनों के 103 प्रतिनिभ्यों ने भाग लिया। अब चलें त्रिपुरा की ओर। त्रिपुरा में 13 वी विधान सभा का नई सरकार के साथ पहला सत्र शुक्रवार को अगरतला में शुरू हुआ। किसानों की आए वर्षे 2015 सूलह के 6580 रुपए प्रति माहा से बढ़ा कर दो हजार 22 से इस तक 13,590 रुपए प्रति माहा करने का लक्ष रखा है। विधान सभा अध्यक्ष की चुनाव में भाचपा विधायक विश्वबंधु सेन ने कॉंग्रिस के विधायक गुपाल चंदर राय को पराजित किया। तिप्रा मूथा दल के 13 विधायकों ने मद्दान में हिस्सान नहीं लिया। सदन में दूसरे सबसे बड़े दल तिप्रा मूथा के विधायक अनिमेश देव बर्मा को सदन में विपक्ष का नेता होशित किया गया। और अब असन की बात। हमारे संबादाता मानस प्रतिम सर्मा बाचित कर रही हैं खुमताई विधायक म्रेनाल साइखिया के साथ। उनके निर्वाचिन क्षेत्र का एक अदूतिय स्वच गाउं और स्वच चाय बागान प्रतियोगिता आयूजेट करने के लिए इन दिनों चर्चा में रहे हैं। आज हम लोग के साथ है असाम के गुला नहाद जिलक के खुमताई विधानसवा के माननिया विधायक स्री मिनाल साइक्या जी। कुछ दिन पहले एक अनुखा पहल के जरीए वो पूरे डेजवर में सर्सा में रहें। वो है क्लीन खुमताई अर्थार खुमताई समस्ति के जितने भी गाउ है सब गाउ को मिला के सोचता का प्रोटिजोगेटर आज़न के था। इस बारे में और यह अनुखा पहल के बारे में बात करने के लिए मानने बिधायक महांदे अर्थ हम लोग के साथ जुरे हैं। सफीका जी, पहले आप बताए कि यह कलीन खुमताई जो कमपीरिशन थे सब गाउ को मिला कर या चाय बागनों को मिला कर वो कमपीरिशन क्या था और वो पहल आपने क्यों सुरू क्या ही? हमनुका आसाम का सेधे जो बूलता है बेलत अपर आसाम बेलत वो ब्यूटी नेसरल ब्यूटी बहुत है बहुत कुप्श्रुष है बहुत सुंदर है ग्रीन है ग्रीनाई है कोई थुरा फृब गंदे गीजिए खाड़ा गुता है देखने में तो मैंने शुसा क्यों ना हम पहले तो दो तिन काउ में एचे भी ये भीजन शर्टा की भीजन, तो मेने सुचा क्यों ना हमारा जो सेट्र है, जो हमनुका लेजिस्टरिटिव एसेमली कंस्टियेलची है, वो सेट्रो की सब काउने, क्योंना एक एक कमपेटिशन बना के, जब को इंभल्ब कोरे वो पुर जो अगर्णा चेत्रो हम क्लीन करें, फिदे मेने सुचा की एक कॉंपेटिशन रगतूं, क्लीन भेलेज कॉंपेटिशन, इंटा भेलेज ए इंटा टी गारें, ये हमने शुदु किया और चार पाट में इसको हम डिविजन किया, मेना शर्ट्र को, 1,2,3,4 तो आज टी गा मेरा अधर में है 24 टी गारें चे और काउं है 148 एक चार चलिस गाउं है तो मैंने पहले देखला किया जो गाउं ये कॉंपेटिशन में पाटिशिपेट करेगा वो रेजिस्टार कोड़ें, तो मैंने देखा और मुझे बहुत खुसी हो गया कि थारा कि थारा गाउं, थार 13 February को, 17 में मैंने officially start करेंगा बुला था, 17 को, the commission starts on 17, officially, and एक टाइक को खुटम होगा, मार्स, मार्स, एक को मार्स कोटम होगा, कोटम मतलग अमनुका दिस्टी से उलग टो काम तो हमने सब कर से गया, तो इसे लोग सब गाउंका सब आभमी निकलके, पहले दोस आदमी आग गाउं में निकला सा, तो बाद में देखा आगया कि जो प्रम सिल्डन टो एदाल सब औरोत जुएन लोग सब निकालके अपना दना रश्ता और अपना जो औरभी है और सब्सक्राइब न डियुकर और में बुरा हम से चिकल्ए हूं नम के लिए बहुत बहुत बुढों है तो सब अन्मी निकल के सब ये कम में लग गया तो 1-2-3, 1-2-3 में हम लोग लोग के लिए कुरूस दर्जमें किया, हम लोग छापास अदमी सब गामें ने खा तो कुरूस कुरूस लोगों को फाइनल कॉम्पिटिशन से आउट किया, तो 48 को आउट किया, 100 बेलेस रहे गया, टीगरें भी छाइर माउथ होके बीच रहे गया, तो 120 फाइनल कॉम्पिटिशन के लिए रहे गया, उसके लिए हम लोग पास टीगरें के लिए एक जूरी तीम, और बकी जो फोर डिविजन मनाया था, उसके लिए छाइर तीम निकला, जिसमें एकादेमिसियन था, मेजिय इंस्टिविशन और दो सार ये इंडिविजन रेसिडेंस को डेखा, देखके मार्किंग किया, मुझे ये सिल अन्होर देखिया, तो पहले बात था, अमलों का अमरेबल सी पिनिस्टर सार मुझे, मैं उसको रिक्रेस किया था पहले, कि वो रिजल्ट इगना करने के लिए तो इसने भी इंडिया था, वो मुझे ताइम देख सेवेंटिन को, वो गया, तो वो रिजल्ट इना उसको दिया, तो गाउ में इतना भी खुछी है, कॉम्पूरिशन तो कॉम्पूरिशन, सब लोग ऐसे खुछी में है कि ये कॉम्पूरिशन मिले या ना मिले, हम लोग क कॉम्पूरिशन फिल्ट, दुस्री सर के लिए पिपरेशन, पिपरेशन, शुरू हो गया, तो रिजल्ट एक्साल बाद फिल्ट है, और जो आपने जो प्राइजे लेक्राइज के बहुत ही अनुखा प्राइज था, कि जो फर्स प्राइजे वो एक किलोमेटर पके सर के हो होंगे और इस तरफ के, तो वो आइडिया कैसे आता है? पांस देविजर में पांस थाइज के लिए वो गाउद एडियूट एज कैसे लोगों का गाउमें, रिलिजस इन स्रिश्वल रहता है, अंग्ण मारी सेंटर रहता है, क्लास है, रहता है, सेंस हेल्ट गूरूम का बहुत प्रॉब्लेम रहता है, हमारा घार नहीं है, कोई कुलता है अंगरमडी ये ठीक नहीं है, कोई रिलिजियस इस्टिशन का ठीक नहीं है, वो लुको फान से ये, तो सेकेंड प्राइस आग जया दस लाक रुपिया ये सब के लिए, तो अमेले जो हमानों का फान मिलता है, आमताइक फान मिलता है, बोड़ागे सबा, MP लुक का अच्छा जया ज़ुँगा बुलाशान कि थर्द प्राइस ये एक लाक रुपिया, फोड प्राइस ये फिफ्ट प्राइस ये तो अमनुका ची मिलिस्टर जाके तो इन दबुल कर दिया, जे मिलता है इतना दिक्लागे अशा मैने दबुल कर दिया, मेंस एक वन किलमेटर गर्णी प्राइस, में और एक 1-2 बाइस ता दे लुपा, जो 10 लाक्स मिला है और गोर 10 लाक्स मेड़ और 20 लाक्स में दे अच्छा, 20 लाकस में तो गाउं का सब्काम हो जाएगा, जो ये सब्काम रेता है, तो अच्छा है गाउला भी नया, गेम में वोड क समीवा वोड खुष है और खुष है कि हमने गाउं साफ हो गया देखने में सुनरे लगता है असमें इस गाउं से भी ग्रीन है अचले बहुत सक्सेसुल रहा है और जैसे कि हम लोग सब जानते हैं देश के पर हम जो ससका को लेकर बात करते हैं ससका मिशन के लिए आगुए करते हैं तो आपको क्या लगते हैं कि जो आपने खुंता में शुरू किया उससे पुरे प्रदेश में कैसा इसका असर होगा और बाकी लोगों कैसे उच्छा मिलेगा जब जोब जोब अभी बात कर रहा हैं आप रेडियो से आए मेरा इंटर्व आपको अपने बावा देने के लिए बहुत सरा काम किया लोगों का अभी उसके लिए कैसा इंकरेश्मन है कहां कहां से लोग आते हैं वो खुमता है घूमने के लिए देखने के लिए और बाहं क्यूंकि ये प्रोग्रम पुरे देज़वर में चल रहा है अगर बाहं के लोगों कि आना स्यहे कैसे आयेंगे कहां रहेंगे आप ये पता बहुते हैं नुक का गाउन डिखने कार भी हमके में से होइं कि हम में इसे में गई सकता हैं ओर देख सकता है है और तुरीषक का स्चानिशन को सब्सक्तिर भूल करतु है? बताया जितने भी आपके एसेम्ले में लोग सब लोग उसके говорить कमिटर mg एक फॉूल को ऐसेख को क्यों को क्यारी किजिबा करें वह और रहे finals के हम si hom ganda के लोग वो कैसे बताया कि फूर्बास्थिक को इतना हो सब्सक्राइब लिए इसको बॉयकोत कोई एक बैक जब घर से निकलते है तो एक बैक लेकर जाएए प्लास्टिक कैसे आता है उमनों बजर कटा है प्लास्टिक बैक नहीं बेक लेक ये छेल भी होता है अग्मी लुक पैसे कॉम मिलता है वो इसको जुताना पुटा इसलिए वो नहीं रखता है छेली होता है प्लस्तिक फोटो लोगा सब शेल होता है तो गंदेगी मुट फेला हिए सब क्लीनर हिए क्लीनलिनेस मुटलब हेल्दी इतना सब्सुत्र रहेंगे उतना बिमार कोमाएंगे लाइफ अपना बढ़ेगा और जैसे ये अपने अनुका पहली इजबार शुरू किया खुम्टा में और आप से एंकरेज हो के बहुत सरे मानेने विध्याक और मंतिजी ने भी यहां पे डिकलर कर दिया तो आने वाले दिनों में आप और इसमें क कुशिस करेंगे कि सब सेल्फ इल्स बने जिब सबका नोकी देगा रहे जिसके लिए अब ही आप सुन रहे थे माननाल सायख्या के साथ हमारे संभात दादा मानस प्रतिम सर्मा की बाचे और चलने से पहले एक रोचक जानकारिया आपके लिए हर किसी के दिल में कोई ख्वाहिश होती है, कोई सपना होता है असम के सिपाजहार के एक दुकानदार मुहम्मद सैदुलहक ने अपनी गाड़ी कमाई से स्कूटर खरीदने का सपना पूरा किया इसमें कोई तलब ये है कि श्री हक दो पहिया वहन खरीदने का सपना पिछले करीब 5-6 वर्ष से अपनी आँखों में देख रहे थे पिछले कुछ समय से वे 1, 2, 5 और 10 रुपे के सिक्के जमा कर रहे थे जब स्कूटर खरीदने के लायक पैसा उन्होंने जमा कर लिया तो वो सारे सिक्के एक ठैले में भर कर जा पहुँचे दोपहिया स्कूटर के शोरूम में और भविश्य के प्रयासों के लिए श्री हक की सफलता की भी काम ना की पूर्वोत्य डायरी के लिए नियत समय अब समाप्ति की ओर है अगले सत्ह आपसे फिर मुलाकाथ होगी रविवार कर रहे गा इंतुज़ार अब अनुमती दीजिए आलेख और संकलन चंद्रिका जोशी तक्नीकी साहयक दानेश जैदी ये कारिक्रम आकाश्माने के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया उत्तर पूर्व, अध्भुत, रुमान्चक और मनोहारी उसकी छटा को समेटती रेडियो टाइरी जिसके पन्ने खुलते हैं हर जविवार शाम साड़े पाच बजे एफम गोल्ड पर पुरूतर दाइरी